हेलो दोस्तों एसके लेक्टों स्वागत है तो दोस्तों कैसे हुआ आज सकरतों बहुत अच्छे होंगे तो दोस्तों में देखिए मेरे सामने कि यह कोपी ओम्टेटर है 2.1 तो इसमें प्रोब्लम है कि इसमें डिस्प्ले नहीं आ रही वैसे ओन हो रहा है जैसे प्लग लगाते हैं हलका सा बुक जैसी आवाज आती है मतलब वह आ रही है साउंड इसमें तो इसमें डिस्प्ले नहीं आ आपको एक बढ़ दिखा देखिए यह मनें लगाए इसका प्लग प्लग लगाने के बाद इसमें हमें कोई भी यह पर डिस्प्ले देखने को नहीं मिल रही तो दोस्तो यह पीछे से से आपको एक बार डिखाना चाहतं हूँ इसके पावर ओन है छेटक नीविस की ओन है मतलब फिर इसमें डिस्प्ले नहीं आ रही तो इसमें प्रोब्लम क्या है दोस्तो इसको रिपेर करेंगा तो दोस्तो मेरे चैनल पर अपने तो प्लीज चैनल सबस्क्राइब कर सकते हो आपने करा का तो बहुत अच्छी वात है क् इलेक्टोन से लेटिड कुछ न कुछ सीखने को मिलेगा क्योंकि मैं डेली रिपेरिंग की वीडियो डालता हूं और अच्छे काम के आपको दिखाता हूं तो दोस्तों कंप्लीटली हैं पर हम इसके साइड मेरे सभी लगे हुए पेच पहले खोलेंगे पेच खोलने के बा इसको आप जाके देख सकते हो और साथ में सब्सक्राइब भी कर सकते हो तो दोस्तों इसको कर लेंगे यहां पर ओफ और यहां पर इसका पावर कोड़ भी हटा लेंगे और इसको यहां पर खोल लेंगे आप इसको कंप्लीट हमने दोस्तों इसके पेच खोल लिया हैं यहा तो तो दोस्तो तो कि आपकोuvo प्राइब रेस सब्सक्राइब कि वायर अड़ रहे हैं इसको wire मतलब RACS रखने में सेटिंग रखने में तो दोस्तों यहां पर हमने बावड को रख दिया है तो दोस्तों आप हम इसमें चेक क्या करना है पहले तो हमें पावर कोड से लगा देनी है मतलब हमें से में कान आफर में इनिलाइन देनी है इसके ऐसी की कोछ़़ा करना हुआ oh तो तक तक तो हमारी वोल्टेज जा रही है तो फिर भी हमें कन्फर्म कर लेना होंगे हमें मल्टिमेटर को 200 वोल्ट पे एसी पर सेट करना है यह हमारी सेकंडर रिवायर है तो तीन लगे होती है बिच वाली इसमें 0 होती है और साइड शाइड की बारा तो इस पर एक माइनस और यह वाली प्रोब रखके तो देख सकते हैं दोनों तरफ हमें मिल लिया है यानि कि हमें 12-12 मालब पूरी 12-12 पर हमें वोल्टेज मिल लिया है एसी की ठीक है, does लिया है, completely phase के बात करना है हमें बड़े वाले इन दो कैपिस्टर पर वोल्टेज चेक इन पर क्या करना है हमें 15-16 वोल्टेज मिल सकती है dc κι एक पे माइनस की एक पर प्लस की तो multi-meter को वीस वाल्ट पे सेट करना है और जो हमारे कैपिस्टर के यहां पर आप देख रहे हैं दोनों यह वाले जो इसके एक जंगर स्रीज जो बनना है मतलब बिच वाला जो पॉइंटर ग्राउंड उस पर रखना है मीटर का माइनस वाली प्रोब और फिर हमारे कैपिस्टर पर वाल्टेज चेक करें माइनस के 15.98 मिल लिया है और दूसरे पर प्लस के 15.98 तो यह भी ठीक है जब हमारे मैन कैपिस्टर तक भी वाल्टेज बनना हो बिस्प्ले में लाइन ना रही हो तो फिर हमें यहां पे एक SCR देखने को मिलता है जो कि हमा तो आपको ग्राउंड पर लगे ही रहने देना है तो देख सकते हैं, आउटपुट में हमें कोई वॉल्टेज नहीं मिल ली, इनपुट में हमें यहां पर वॉल्टेज मिल ली है प्रोपर तो यह समस्या दोस्तों ऐसे भी आते हैं, जब आगे कार-सूर्ट हो जाता है उसकी वज़े से भी तो करना क्या है यहां पर आपको एक तार जो देख रहा है यह वाला जो आउटपुट के लिए जा रहा है पांच वॉल्ट में में पेरनल के लिए जा रहा हुआ है ये तो इसको हटा के तब वॉल्टेज चेक करेंगे क्योंकि आगे कार्ड प्रोब्लम हो सकती है कार्ड सोटो तक तब भी आती है तो एक बार ग्राउंड पर रखके और इसके आउटपुट पर पिन चेकर देखेंगे जीरो पॉइंट में आदा वोल्ट मिला है में 52 तो देखें यहां पर पॉइंट में वैल्यू मिलिया तो यहां पर हमारी आउटपुट ही आठाता जिरो पांच कोई भी हमें वोल्टेज नहीं दे रहा है तो इसको हम यहां से निकालेंगे बाहर फिर इसको दोस्तो करना क्या है सिंपल है अगर आपकी यहां पर इसको 78.05 को 12 से ले लेकर 18 वोल्टे तक इंपुट मिल रही है और यह आउटपुट नहीं दे रहा तो आप इसको नॉर्मली चेंज ही कर दिजिए चेक वरने की भी जुरुत नहीं है, हमने यहां पर इस ओमडेटर को इसको आफ कर दिया चेकनी से, और यहां पर हम इसकी सॉल्डिंग सफ़ा कर लेंगे, दोस्तों हमने निकाल लिया है, कम्पलीट के आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों मैं जो बताना चाहरा हूं आपको सबसे पहले सप्लाइ चेक करनी है, उसके बाद में कम्पोनेंट चेक करनी है, तो देखिए दोस्तों हमारी यहां पर इसको इनपुट तो मिल ली थी, बर यहां आउटपुट नहीं दे रहा था, दोस्तों आपको नंबर मैं दिखा सकता हूं इसका, देखिए जरा, यहां इसका मोडल नंबर, यह मलाइस का सीरियल नंबर जो भी है, ठीक है, इसका काम क्या होता है, जोस्तों है, यह हमारे 12V तो 5V में करनी है, यह देखिए तक का लोड ले लेता है, इस पे चोटी से एक हीट सिंग लेकी हुई है, इसको हम यहां से खोल लेंगे, हमारे पास 78.05 अब हो सारे पुराने भी पड़े हुए हैं, ने भी हैं, तो फिलाल मैं यहां पर पुराना लगाँगा, मैं औरिजनल वाला लगाँगा इसमें, औरिजनल मैं आपको जड़ा एक बार दिखा दूए, यहां पर दो से थीन पड़े हुए हैं मेरे पास, तो एक दो मैं उठा आटी डिस्प्ले को अनकरता है मनलाँ काड को लिए चल लगाया जाता है तो इसको दोस्तों हम यहापे इसकी सॉल्डिंग सफा करके इसको सही डारेक्शन में लगाएंगे फिर्चंट पे इसकी इंपुट होती है थाइंड पिन इसकी ऑपुट होती है जो कि हमारे पांच वोल्ट के लिए, फर्ष्ट पिन हमारे बार वोल्ट के लिए, तो जिस डारेक्शन में आपने यह हटाया, उसी डारेक्शन में आपको यह बिलुकुल प्रोपर लगाना है, उसके बाद जो आप देख सकते हैं, छोटी जो हमने हीट सिंग हटाई थी दोस इसकी हमें नॉर्मली सोल्डिंग कर देनी है, सोल्डिंग करने के बाद दोस्तो करना क्या है, इसके बिच में एक बार आपको थोड़ा सा काम करना, देखिए मैं पहले आपकी सोल्डिंग कर दो दोस्तो, दोस्तो इसकी सोल्डिंग कर लेते हैं यहापे, तो दोस्तो हमने तो इसके जो थोड़ी बड़ी लेक ती उसके वह ने काट दिया है जो थोड़ी एक्स्ट्रा थी थोड़ी तो इसके बीच में आपको एक बार थोड़ी सी पिन गुमा देनी है मतलब कोई चिम्टी वागा जिससे कि क्या होगा अगर बाई चाहिए से में कोई सोर्टिंग वा आपको यहां 6 वाल्ट भी मिल जाती तब भी काट को कोई प्रोब्लम नहीं है यहां पर पांच में चोर्टिंग की वज़े से तो नहीं बंद हुआ तो अब दुबारा इसकी वाल्टेज चेक करते हैं दोस्तों हम इसकी आउटपुट देख सकते हैं यहां पर थोड़ी से आउटपुट देखते हैं इसके कितनी मिल ली है हमें काड का लगाने पर लोड डालने पर तो देख सकते हैं दोस्तों 5.31 यानि कि हमें पूरी वाल्टेज मिल ली है यह काड के लिए बिल्कुल सही वाल्टेज है कोई दिक्कत नहीं है यहां पर बहुत सी कमेंट आएंग इसमें पांच होल्ट मिलनी चाहिए थी तो ऐसन कुछ नहीं है तो देखिए हमारा काड पैनल दोस्तों फलाल यहां पर ओन हो चुका है यह पहले ओन नहीं हो रहा था तो कम्प्लेटली गाइस में यही प्रोब्लम थी इसका यह 8705 जो है यह खराब हो चुका था अब यह क क्वार पैनल पर दोबारा दिखा देता हूं देखिए काड भी ओन हो चुका और पी पैनल में अच्छे से लाइट आ चुकी है तो इस तरह से आप भी दोस्तों रिपेर कर सकते हो सिर्फ इसमें यह चोटी सी प्रोब्लम थी जब ऐसी प्रोब्लम आये तो मैंने प्रोब्ल प्लीज दोस्तों आपके लिए जाहें